Vande Mataram to all of you and uh, welcome to my channel. Today I would be discussion with you about use of neither. इसके पहले आपको हम कुछ बताना चाहेंगे। हमेशा हम आपको कहते हैं कि आप ऐसा काम करें जिससे आपके लिए लाभ हो, आपको बेनिफिट मिले और आप जीवन में हर एक ऊंचाइयों का सामना कर सकें। तो इसी पे एक बहुत छोटा सा कोट्स आपके लिए मैं बोल रही हूँ, इंस्पिरेशन कोट्स है। If you don't ask you don't get. यदि आप पूछोगे नहीं तो आप कुछ पाओगे नहीं। इसीलिए मैं कहती हूँ कि जो मैं यहाँ पढ़ा रही होती हूँ, आपसे डिस्कशन करती होती हूँ, तो उसके बारे में जो भी आपको कोई डाउट हो उसको क्लियर करने के लिए आप कमेंट्स में, कमेंट्स बॉक्स में आप हमसे पूछ सकते हैं। जब तक आप पूछेंगे नहीं तब तक हमें नहीं पता चल पाएगा कि डाउट्स आपके पास क्या हैं। और वीडियो आप थोड़ा सा पूरा देखने का प्रयास करें ताकि हमारे ये जो मैं मेहनत कर रही हूँ, तो हार्ड वर्क कर रही हूँ सिर्फ आपके लिए, तो आपको कुछ, आप भी कुछ इसे गेन कर सकें। तो आज अब हम चलते हैं, टाइम वेस्ट ना करते हुए आपको हम बताना चाह रहे हैं NEITHER के बारे में। तो आप सोचे, आप इस पिछले वीडियोस में हमारे लास्ट सेशन में आपने देखा, हमने EACH बताया, आइदर बताया और NEITHER बताया, और ये सब किसके पार्ट हो रहे थे? ये हम चल रहे थे आप करेक्ट यूज़ ऑफ pronoun में, करेक्ट यूज़ ऑफ pronoun का पार्ट हो रहा था। बट ये चीज़ें ऐसी हैं कि आपका आइदर, NEITHER, EACH ये हमारे तीन तीन चीज़ों में मिलते हैं। किस में मिलते हैं आपको हम पहले भी वीडियोस में बता चुके हैं कि pronoun भी होते हैं, adjective भी होते हैं और DETERMINERS भी होते हैं। तो आज हम क्या डिस्कशन कर रहे हैं, NEITHER के बारे में, ठीक। और पिछले पार्ट में भी हमने ऐसा बताया है। तो NEITHER का मतलब क्या होता है, ना तुम ना तुम, यानी कि दो में से कोई भी नहीं, दो में से कोई भी नहीं। तो आप ध्यान दें कि NEITHER, the sense is not one not other, ना एक ना दूसरा। इसका क्या मतलब हो रहा है कि the sense is not one not the other, ना तो एक ना दूसरा, कोई भी नहीं, कोई भी नहीं। ऐसी चर्चा जब हम करते हैं तो उसे हम NEITHER का यूज कहते हैं कि वो NEITHER का प्रयोग किया गया। NEITHER मीन्स ही हो रहा है ना तो, ठीक। अब हम आपको बताएंगे, हमने बताया कि इनके सेंटेंसेस किस किस में यूज किए जाते हैं, तो ये तो हो गया, इसकी थोड़ी सी जानकारी हो गई। अब हम चल देते हैं इसको किस किस में यूज कर रहे हैं, ठीक। तो पहला हमारा हो रहा है, तो पहला किस में चल रहे हैं हम, पहला इसको यूज़ आप किस में करते हैं, Distributive Pronoun में, है ना। हमेशा ये आपका चल रहा तीन दिनों से, pronoun, ठीक। ये आपको मैं तीन दिनों से बता रही हूँ, EACH, आइदर और NEITHER तीनों। और दूसरा क्या चल रहा है हमारा, दूसरा चल रहा है आपका डिस्ट्रीब्यूटिव Adjective के बारे में, है ना, ये इसमें भी यूज किया जाता है। एंड थर्ड क्या हो रहा है हमारा, थर्ड हो रहा है हमारा determiners, ओके, ठीक, determiners. आप ये भी जानते हैं कि ये जो determiners हम हर बार बता रहे हैं कि determiners और ये इनका यूज़ NEITHER का ये सेम सेम होता है, ये सेम हो रहा है, ठीक। अब हम बता दें कि ये pronoun के रूप में कैसे यूज किया जाएगा और इस, अ, क्या कहते हैं ये adjective के रूप में और determiners के रूप में कैसे यूज किया जाता है, वो सेंटेंस बाय सेंटेंसेस हम बताते हैं। तो EACH में भी हमने बताया है, आइदर में भी बताया है और अब NEITHER का भी समय आ गया है। इसमें भी बताया जाएगा कि pronoun कब होता है, adjective कब होता है और determiners कब होता है। तो ध्यान देंगे आप कि adjective का पार्ट determiners हुआ करता था, अब ये अलग हो गया है, बट यूज इसका like a determiner, like a adjective ही है, यानी कि adjective के जैसे ही किया जाता है। प्रो-, ए, ये जो हमारा pronoun है, pronoun कैसे होता है, pronoun का यूज कैसे किया जाता है, वो चीज़ हम बता रहे हैं, तो उसको आप ध्यान से देखेंगे, ठीक है। वो चीज़ को हम आपको यहाँ पे रिटर्न करके समझा देते हैं कि इसका pronoun के रूप में यूज कैसे किया जाता है। तो पहले सेंटेंस ही दे देते हैं हम आपको और फिर इसके बारे में बताते हैं, ठीक। तो ध्यान देंगे आप, ठीक, आप ध्यान देंगे NEITHER of the boys get good marks, ठीक है ना, NEITHER of the boys get good marks. आप देखेंगे, यहाँ भी देख लेंगे आप, NEITHER बॉय, ठीक है ना, ध्यान देने, देना है आपको। सेंटेंस का सेंस एक ही हो रहा है, सेंटेंस जो हमारा कह रहा है उसका सेंस एक ही है, उसका अर्थ भी एक ही हो रहा है, लेकिन यूज में थोड़ा सा डिफरेंसेस है। तो NEITHER of the boys get good marks. सबसे पहले तो देखेंगे कि NEITHER दो या दो में से कोई नहीं हो रहा है, यानी कि इसके साथ सिंगुलर verb का यूज किया जाता है। क्या किया जाता है? सिंगुलर verb का यूज किया जाता है। तो NEITHER of the boys यानी कि कोई भी बच्चा अच्छा मार्क्स नहीं प्राप्त किया, ठीक है ना, नहीं प्राप्त करता है। तो यहाँ आप देखेंगे कि ये जो pronoun क्यों हो रहा है, ये pronoun क्यों हो रहा है, क्योंकि यहाँ पे सब्जेक्ट का कार्य कर रहा है और सब्जेक्ट के कार्य हमारा प्लूरल आया है, बट इसमें NEITHER के साथ में क्रिया का जो हमारा फर्स्ट फॉर्म लगा है यानी सिंगुलर verb का यूज किया गया है, यहाँ पे ये pronoun का काम कर रहा है, पहले से भी हमने बताया था EACH और आइदर के जैसे ही है। तो EACH और आइदर में आप ध्यान देंगे कि जैसे EACH आइदर का प्रयोग किया गया है, NEITHER का भी प्रयोग किया गया है। तो यहाँ पे आप यही ध्यान देंगे कि pronoun क्यों हो रहा है। pronoun इसलिए हो रहा है, सीधा सिंपल सा इसका फंडा है कि यदि NEITHER ऑफ द बॉय लिखा है, ऑफ द का प्रयोग किया गया है, ऑफ द यदि लिखा है तो ये pronoun का काम कर रहा है। ठीक, अब ध्यान क्या देना होगा कि ये adjective कैसे होगा। ये सेंटेंस हमारा जो है adjective का काम कर रहा है, पर कैसे कर रहा है ये ध्यान देना है। तो आप ये देखेंगे कि NEITHER के जस्ट बाद क्या लगा है, noun लगा है। NEITHER के जस्ट बाद noun लगा है। तो जब इसके जस्ट बाद noun लगा होता है, noun अथवा pronoun भी आते हैं, ठीक है, तो ये जब लगे होते हैं तो किसकी विशेषता बतला रहा है, इस इसकी विशेषता बतला रहा है। कौन बतला रहा है ये? तो जो विशेषता बतलाने वाला वर्ड्स होता है वो क्या कहलाता है, adjective कहलाता है। क्या कहलाता है, adjective. तो ये अब आपको समझ में आ गया कौन सा pronoun ना इसका है, क्या कहते हैं, NEITHER का, और कौन सा pronoun का है, कौन सा adjective का है। ठीक है, ये ये आपको समझ में आ गया होगा। अब चलते हैं DETERMINERS, है ना। तो DETERMINERS के बारे भी हमने बताया है कि इसी के जैसे यूज होता है, जैसे ये है। तो यहाँ पे यदि हम लिखना चाहें तो ये बता सकते हैं आपको। तो ध्यान देंगे इसका अब हम किसके रूप में बता रहे हैं, DETERMINERS के रूप में। तो आपको पहले भी कई बार बता चुके हैं कि DETERMINERS और adjective सेम सेम जैसे ही यूज किया जाता है, तो यही आपको ध्यान देना है। फिर भी हम बता रहे हैं NEITHER answer is correct, ठीक है, ओके, ये ध्यान देंगे। अब इसमें ऐसा क्यों, फिर से आपने देखा होगा कि यहाँ पे आपका ये जो काम कर रहा है noun का काम कर रहा है, यानी कि NEITHER के बाद आइदर के बाद किसी के बाद यदि कोई भी noun आता है तो वह हमारा क्या कहलाता है, adjective अथवा क्या कहलाता है हमारा ये DETERMINERS। तो यहाँ पे ये DETERMINERS का भी हम प्रयोग बता दिए हैं कि इनका प्रयोग आप देखेंगे कि इनका सेम सेम प्रयोग किया जाता है। Pronoun का एक साधारण सा फंडा और है, एक साधारण सा कॉन्सेप्ट और है कि pronoun के तुरंत बाद, ये NEITHER के तुरंत बाद यदि वो फर्स्ट फॉर्म में आए, फर्स्ट फॉर्म तो सिंगुलर verb लगती ही है, तुरंत क्रिया आए, है ना, तो वहाँ भी वह pronoun कहलाता है। तो एक तो ऑफ द का यूज किया जाता है, तो ये ध्यान देंगे आप। और दूसरा, दूसरा यदि pronoun के रूप में देखेंगे तो pronoun के रूप में यह भी कर सकते हैं, NEITHER इज करेक्ट। इसी को देख लेंगे, क्या कर देंगे, NEITHER is correct answer, ठीक है ना, आंसर, ठीक, ध्यान देना। तो आप देखिए इस दोनों का सेंस एक ही कह रहा है, दोनों का सेंस एक ही कह रहा है, पर यूज में थोड़ा सा डिफरेंसेस है। यहाँ इसके बाद तुरंत क्या आ रही है, verb आ रही है, आ रही है ना। और यहाँ पे क्या आ रहा है आपका, इस वाले में, इसमें आपका Noun आ रहा है। तो अब आपका कॉन्सेप्ट एकदम से क्लियर हो गया होगा कि NEITHER के जस्ट बाद यदि कोई Noun आ रहा है अथवा pronoun भी आ रहा है, NEITHER ऑफ अस ऐसे करके, है ना, तो इनमें से यदि Noun आ रहा है, मोस्टली तो आपको देख देखना है कि Noun आ रहा है तो वो क्या हो गया, determiners हो गया अथवा adjective हो गया, ठीक। यदि NEITHER के बाद कोई verb आ रहा है तो क्या हो गया, वो, वो हो गया pronoun, ठीक। पर ये कौन से pronoun हो रहे हैं आपका, Distributive Pronoun और Distributive Adjective, ठीक। ये समझ में अब आपको आ गया होगा। अब इसका सेंटेंसेस में हम कैसे यूज करते हैं और इसकी पहचान क्या होती है, क्या हटा करके क्या रिमूव करके कैसे इसका यूज करते हैं, वो हम अभी जस्ट बताते हैं। आप बने रहिए और देखते रहिए यदि समझना चाहते हैं तो। तो स्टूडेंट्स आपको ध्यान देना है कि हम आपको सेंटेंस के रूप में बता रहे हैं कि इसमें से जब जैसे आपको एरर छांटने के लिए आ गया कि आप चूज करेक्ट द सेंटेंसेस ऐसे करके आ गया और सेंटेंस आपको इस प्रकार से दिया है, तो सेंटेंस जब ऐसे दिए होते हैं और उनमें से आपको NEITHER का प्रयोग करना होता है तो आपको क्या रिमूव करना है, है ना, तो वो उस चीज़ को ध्यान देंगे आप। ध्यान देना क्या है आपको कि आपके सेंटेंसेस में जब NEITHER का यूज करना होता है तो नन ऑफ आता है, नन ऑफ लगा होगा, नन ऑफ को हटाना और NEITHER का प्रयोग करना, आइदर के प्रयोग में एनी ऑफ को हटाना और आइदर का प्रयोग करना। ये आप यदि इस कॉन्सेप्ट को यहाँ बैठा लेंगे तो आपको कोई भी डाउट होगा वो क्लियर कर लेंगे, उससे कोई भी क्वेश्चन होगा आपको बहुत आसानी से सॉल्व कर लेंगे। तो अब आपको क्या ध्यान देना है कि हम चल रहे हैं किसमें, NEITHER में, है ना। ध्यान अब आपको अच्छी तरह से आइदर हो NEITHER हो, इनमें आपको दो ही वस्तु, चाहे दो वस्तु हो, चाहे दो व्यक्ति हो या दो कोई भी चीज़ें हो, इन्हीं में से आपको गणना करनी है। तो हमने इस सेंटेंस में ये दो दो बताने का मतलब क्या हो रहा है, इसे ध्यान देंगे कि none of my two pens writes well, ठीक। यहाँ पे हमने टू लिखा है, टू ही लिखा है, क्यों लिखा है टू, हमने बताया चाहे दो वस्तु हो, चाहे दो व्यक्ति हो, चाहे दो कुछ और भी चीज़ें हो, बस दो में ही NEITHER और आइदर का यूज हम करते हैं, दो में से ही आइदर या NEITHER का यूज किया जाता है। तो पॉजिटिव थिंग के लिए, सकारात्मक थिंग के लिए आइदर का प्रयोग, और नकारात्मक के लिए जिनमें से कार्य को मनाही का हो वहाँ पे NEITHER का प्रयोग। तो अब आपको कैसे करना है सेंटेंस को करेक्ट, इसमें करना है how to correct these sentences, how to correct these sentences, आपको ध्यान इस पर देना है। तो हमने हटाए बताया आपको कि ऐसे सेंटेंसेस में आपको क्या करना है, नन ऑफ को रिमूव कर देना है और क्या लिख देना है यहाँ पे, यहाँ पे लिखना क्या है, NEITHER, ठीक है। NEITHER of my two pens, pens writes, writes well. एक चीज आपको और ध्यान देना है कि हमेशा हमेशा इन चीज़ों के साथ मेन verb जो होती है, जो क्रिया होती है, वह सिंगुलर फॉर्म में होती है, वह क्रिया सिंगुलर फॉर्म में होती है, इसको आप विशेष ध्यान देंगे, है ना। यहाँ पेन्स को देख करके प्लूरल लगा हुआ है, ऑब्जेक्ट हमारा यहाँ पे जो दिख रहा है, हमारी वस्तु जो दिख रही है, आपने देखा कि यह प्लूरल फॉर्म में है तो आपने राइट कर दिया, वो वहीं पे सेंटेंस आपका बिल्कुल रॉन्ग हो जाता है, तो ये ध्यान देना है। नेक्स्ट इसी प्रकार से हमने दिया none of the two guests went away, दोनों में से कोई गेस्ट नहीं गए, ठीक, दो गेस्ट थे, दोनों में से कोई नहीं गए, तो उनमें से भी आपको क्या इसमें NEITHER का यूज जब करना है तो आपको सीधे कुछ नहीं, नन ऑफ को रिमूव करना, नन आपको आपने क्या किया रिमूव, है ना, और इसमें सिर्फ सीधा का सीधा आपका फंडा है, वो चीज़ आपको यहाँ पे देख लेना है, है ना, उसको करेक्ट कर देना है। तो टू गेट्स गेट्स वेंट अवे, ठीक है ना। अब आपको समझ में आ गया होगा। एक्चुअली ये यहाँ पे, अ, पास्ट की verb लगी हुई है, पास्ट की verb लगी हुई है, तो आपको कोई कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए, क्योंकि सेंस, सेंटेंस हमेशा सेंस के अकॉर्डिंग ही बनाए जाते हैं। बस आपको ध्यान देना है कि इसका यूज, इसका सरलतम यूज कैसे किया जाए। Hopefully you will be understand this session and, uh, thanks a lot to watching my session. Thanks a lot.